तो यहां पर मैंने कुछ प्यास काटे हैं टमाटर काटे हैं हरी मिल्च काटी है क्योंकि मैं बना रही हूं मटर पुलाओ बास्मती राइस वाला आज कुछ जादा बनाने का मनी कर रहा है गर्मी बहुत जादा है गुजराथ में तो मैंने सुचा चलो मटर का सिम्पल वाला पुलाव जो होता है न वही वाला पुलाव है लेकिन ये पुलाव लगता बहुत ही टेस्टी है बहुत जटपट से बन जाता है तो चलिए बना लेते हैं सिंपल रेसिपी है तो क्या हुआ लेकिन रेसिपी बहुत बढ़ी है तो आपके साथ शेर कर देती हूँ मैं किस तरह से कभी-कभी सिंपल खाना बनाती हूँ तो आज मैं सरसों के तेल में यानि कि मस्टर औॉil में बना रही हूँ क्योंकि आपने सुना होगा कि कुछ चीजे मस्टर्ड ओयल में बहुत अच्छी बनती हैं लेकिन इस ओयल को पहले तेज गरम करना पड़ता है सोदाट इसकी महक वगरा जो है फ्रेग्रेंस हजीब सी जो स्मेल है वो निकल जाए फिर इसके बाद मैंने डाला है जीरा और हींग और जीरा जब मेरा अच्छे से फूड गया है तो मैंने डाल दिये डारेक्ली प्याज और हरी मिर्ची कुछ मिर्चियां लाल हो गई है क्योंकि आजकल जो वक चल रहा है उसमें सबजियां काफी पुरानी रखके भी यूज करनी पड़ रही है तो बस यही बेसिक मसाले पड़ते हैं बहुत सिंपल वाला पुलाओ है यह जब जादा काम करने का मन ना कर रहा हो तो बना लो आलू डाल दिये मैंने कटे हुए और कुछ वेजीज है आप वो भी डाल सकते हो मेरे पास सिर्फ मटर और आलू ही है आज तो मैं बस वही डाल देना है पानी में किसी साब से डालती हो गर एक कटोरी चावल है तो डेढ़ दो कटोरी पानी इसी साब से डालती हो नमक डाल देना है जितना डिजाइड है और इसके बाद एक अडिशनल चीज में डालने वाली हूँ वो है देसी की देसी की इसके अंदर ऊपर से आप एक थोड़ा ही धनिया था आज कल के दिन ऐसे हैं कि चीजे खतम हो जाती है जल्दी से और साथ में दही है तो जितना धनिया था उतनी बना ली है बहुत मज़ा आता है पुलाओ को चटनी के साथ और पापड के साथ आप खाईए मज़ा आ जाएगा तो आज मैंने देखी कि इन के साथ कंबाइन किया है चटनी पापर दही अचार भी लेंगे अफ कॉस हम लोग तो इतनी सारी चीजों के साथ हम लोग खाने वाले है पुलाओ तो बन गया है पुलाओ देखिए अब इसके अंदर थोड़ा सा देसीगी में गरम करके डाल रही है वैसे ऑप्शनल है डाल लेकिन उपर से देसीगी पड़ाओ ना ऐसा गरम करके डालो ना तो टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है कभी ट्राइगर करके देखिएगा तो बहुत ही बढ़िया साथा सॉंधा सॉंधा सिंपल सा पुलाओ है ये जो के और तो के लिए काफी कमफोटेबल फूड है बिल्कुल बंध है एसी चालू है क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है इतनी हो रही है कि मेरा फेस चल रहा है और रेड रेड हो गया अप देख सकते हो अगर थोड़ा बहुत पता चल रहा हो पिंग पिंग सा हो रहा है मेरा पूरा फेस और जल रहा है मतलब इतनी ज सब्सक्राइब करें कि अधिया कि आज सिर्फ दिन में मैंने मटर पुला बना है था मटर आलू टाल के टमाटर वाला और बहुत बढ़िया बना था और इस चेटनी के साथ तो बहुत आउटस्टैनिंग लगता है इसके लावा पापड थे दही थी और सॉरी कुछ लोग कहते हो घर के काम इतने होते हैं हाउसर पजनी होती है और पता नहीं क्या हुआ है मुझे ये सुबा से मेरा फेस पूरा गरम गरम हो रखा है मतलब गाल गरम हो रहे हैं बाकी बॉड़ी पूरी थंडी है गाल गरम हो रहे हैं और वहीं से पिंक हो गया है और ये पता नहीं इतना चलो जाके आते हैं और क्या आज तोड़ा सा सो भी गई थी दिन में आराम भी किया इसलिए फिर मैंने कैमरा आज ओन ही नहीं किया कभी-कभी पता है आप लोगों को भी होता होगा है न कि जो काम हम रोज करते हैं उससे हम पक जाते हैं थक जाते हैं मन नहीं करता वाला काम कर तो आज मुझे भी ऐसे ही हो रहा था कि बस camera on नहीं करना है मैंने सोचा तो था vlog shoot नहीं करूंगी आज लेकिन फिर मेरा मन नहीं माना मैंने recipe तो जैसे तैसे करी दी और मेरा भी मन नहीं माना मैंन सच में कोई shooting नहीं करने वाली थी बड़ I love you so much guys आज मुझ से नहीं रहा गया मैंने सूचा कुछ तो shoot कर ही लेते हैं इसाम को और आज मैंने सोचा मैं खाना नहीं बनाओंगी क्योंकि फेस बहुत जल रहा है तो देखते हैं विवेक को बोलते हैं आज विवेक से कुछ चैलेंज कर्वाते हैं पृश्या कुछ चैलेंज तो आटे का उन्होंने सूप बना दिया था चिप चिप कर दिया था चलो देखते हैं क्या होता है पराला जमें तो नहीं बनाने वाली हूं विवेक को मना करने हूं क्योंकि जब मैंने पुलाव भी बना रही थी ना उस ट्राम पर मुझे यहां जल रहा था आज देखते हैं बीवी जी को क्या बना के खिलाते हैं मैंने रखा है मैंने रखा है क्योंकि बहुत जदा हालत कराब हो रही है गाइस आपके हैसा वेदर है मुझे बताईए का ममी से कल बात हुई थी तो ममी बोल भी थी कि वहां तो अभी थोड़ा ठंडा वेदर है एसी चालू नहीं सब्केंदगे है एसी में बहुत थे दि披ेशना आरहें तो एपहे हैं बहुत सडवा है मैं चेंज कर लेती हूं क्योंकि उन्यचिंच कों गड़ते हैं तरपायर भाई बाई न oc крас , आप यहां देख सकते हो ितना अठ्या अच्या लगरा है तो मैंने कपड़े तो जेंग नहीं किये बस इसके नीचे ही ये ट्राक पैंट प्रिशा का पहन लिया है और अब हम जाएंगे उपर और किस-किस को ये लिप कलर अच्छा लग रहा है जरूर बताइएगा ये मैंने दो लिप कलर्स को कमाइन किया है पीच कलर का शेड लगा के उसके पर हलका सा पिंक को टच कर दिया आप लोग भी इस तरह से लिप कलर्स क्रियेट कर सकते इस तरह से जैसे ले अगर आपने कोई मैं आपको बना के दिखाऊंगी किसे दिन पीच कलर की मेरे पास एक मेरे लिए उसको मैंने हलका साफलाई किया और उसके बाद उसके उपर से एक मैट पिंक कलर की लिपस्टिक है बस उसको हलका सा टच कर दिया सिर्फ टच-ब टच-ब उनली टच-ब बहुत से skin color चाहिए ऐसा texture चाहिए लेकिन guys जो जितना गोरा होता है उसको उतनी ज़्यादा skin problem होती है और उतनी ज़्यादा उसकी skin sensitive होती है गर्मियों में बहुत ज़्यादा sensitive हो जाती है संभालना मुश्किल हो जाता है गर्मियों में care करना और sun rays भी सबसेदा effect करती है यही reason है कि जो गोरे लोग है उनको ज़्यादा तर pigmentation वगरा हो जाती है जो कि मुझे भी है थोड़ी थोड़ी सी ज़्यादा नहीं है थोड़ी थोड़ी सी है तो बहुत कर्मिय लग लग रही है आप कहां पर कैसा में तरह है मुझे मताइएगा हमारी तो हालक कराब है ना और वो हालक कराब हो रही है लो बेटा आज इसको मैंने बहुत सारा बढ़ाया जिसकी बहुत वाट लगाई है तो आज हमने टेबल्स लगरा करवाई है विवेक ने टेबल लान कर वाई है इसको 1 से लेके 10 तक तो उसको आती थी उसके बाद इसको 11, 12, 13, 14 15, 16, कहां तक आ गई 20 20 तक आ गई है चलिए, तो आज खाने में तो विवेक ही बनाएंगे देखो मैं आप से मिलवाती हूं उनको फाना भूई बनाएंगे, आज मेरा फइस जल रहा है आज हमने आपके लिए कुछ सोचा है वो यह कि आपको पता है, मेरा फइस पूराओ जल रहा है कैसी और सीक्षट लाल-पिली लाल-पिली नहीं और वारी हूं, पिंक होरी हूं कि आठो आपे लिए चाएलनगी आर अटा डौननेateurs जो भी बोल सकते हैं आप आठा गुनेंगे आप पाराधे बनाएंगे और हमें किलाएंगे हम चाहे के साथ खालेंगे बिकास आज ना मुझे गैस के पास नहीं जाना कि आज जब मैं पुलाओ बना ली थी ना तो भी मुझे जल रहा था जीरे मिटे की बाकरी निए पहले पराथे बना लो वही बहुत है पहले तो तुम आटा गूंद लो वही बड़ी बात है तो आज आज आप यह करोगे चालेंज आपके लिए एक सब्सक्राइब है हां जी हां जी चलो ऊपर टारस पे चलो और रोज एक ही टीशिट पहन लेते हैं अब हेट कमेंट्स आ जाएंगे जलेगा मुझे टीशिट लगती पहनता हूं चलो ऊपर चलो तो हम लोग वोग कर के उपर आज प्रिशा कर रही है सिर्फ इसकी वज़े से जो मुझे इडिटेशन सी हो रही है देखते हैं विवेक अज क्या बनाते हैं स्टेए टून गाईज पहली बार विवेक ओन कैमरा पहली बार एक्चली इससे बहले उन्होंने कभी रोटी नी बनाई पराथा कुछ नी बना है और शायद मैं उनसे ना भी करवाती है चैलेंज फिर कभी करवाती है लेकिन आज हालत भी हो रही है कि आज मैं गैस के पास जानी पाऊंगी तो मैंने सुचा चलो लगे हा तो आज ये चैलेंज भी हो जाए वीडियो भी बन जाए आपको भी थोड़ा मजा आएगा तो अभी थोड़ा सा ठीक हो जाएगा में के फर्स्ट वीक से लेकिन ये पंदरा दिन बहुत ज़दा गर्मी होती है और आज पता नहीं मुझे कैसे हुआ है ये इरिटेशन मुझे भी नहीं पता मुझे गर्मियों में हो जाता है इन फाक्ट मुझे कभी-कभी बहुत तो मैंने सुचा थोड़ा सा किचिन वगरा क्लीन कर दूँ क्योंकि विवेक अब काम करेंगे और उन लुगों को एक तो आदत नहीं होती ही काम करने की तो मैंने का थोड़ा साफ कर दूँ कई बार मेरा लंच के बाद ठीक से साफ करना रह जाता है आज कल हाउस हेल्पर न बेल सकता है और कोई तरीका होता नहीं अराम करने का तो यहाँ पे मैं तैयारी बगरा सब करके रख दूँगी और यह पराद गंदी है पहले इसको साफ कर लूँगी क्योंकि इसी में वो आटा गुनने वाले हैं तो मैं पराद साफ कर देती हूँ और बाकी के बरतन फिर म को डालने वाले होंगे आटे में रफाइंड ओयल सब कुछ में रिडी करके तयार कर दूँगी और यह बरतनों को साइड पे छोड़ दूँगी राद को अराम से करूँगी लेट नाइट तो यहाँ पे मैंने पराद साफ कर दी एक बर इसको सूखा कर दूँगी बस अब स सारी त्यारी कर दूँगी ताकि विवेक को कोई भी प्रॉब्लम ना हो रिफाइंड ओयल से लेके everything I will put it here so that उनको सब कुछ easily मिल जाए तो आज बहुत मजा आने वाला है चैलेंज के दौरान ऐसी ऐसी बाते हुई थी ना you gonna enjoy like anything तो चलिए सारी त्यारी हो गई है चलिए एसी का सुक छोड़िये और चलके आपके वह चैलेंज करिये जाए आपके सब चीजे मैंने तयार कर दी है आपकी सारी चीजे तयार हो गई है चलिए देखो आपको तकलीव ना हो ना इसलिए मैंने सब कुछ लगा दिया यहां पर आज आया हूँ पाड़ के नीचे कभी इनृने life में आटा नी बांता है है एक बार बान था इनृमने soup बना दिया आते का देखते हैं आज क्या करते है यह तो चलिए challenge begin चालेंज स्टार्ट हो रहा है यहां पर आपको नमक डालना है यह तेल है यह पानी है आटा बानने के लिए I hope कि आप प्लाटफॉर्म बहुत गंदा नहीं करेंगे पता चला आपने चालेंज तो कर दिया लेकिन बाद में मुझे एक घंटा लगया साफ करने में ऐसा मत करना प्लीज चलिए देखते हैं येस येस अई हल्दी क्यों डाल रहे हो हल्दी वाले परांठे नहीं खाने हो में तेल बाला बस देखो शुरुआत हो गई है प्लाटफॉर्म गंदा गर्मे की देख लीजे गाईस बस बहुत मत डाल देना ऐसे ऐसे काम भी करने पड़ रहे हैं क्यों अरे वो डाला तेल तो डालो खोड़ा बहुत थोड़ा सा डलेगा जाधा नहीं डलेगा इसका ध्यान रखना लगे रहो मुन्ना भाई बस बहुत मत डाल देना बस दाथ सिट यस चलो अच्छा है इस वीडियो के बहाने हमें आपके हाथ के पराथे तो खाने को मिलेंगे रोटी नी बनानी पराथे बनाने है रोटी या नी बनानी रोटी तो आप पतानी क्या कर दोगे बेलोगे भी कुछ लोगो समझनी आएगा गुजराती में लोट कहते हैं जब से हुवी है साधी आशु बहारा हूं ओ माइगाड आफत पड़िये गले में अच्छा उसको निवारा हूं मतलब मैं आफत हूं है ना मैं कितने आशु बहाली है रोज रोटी बना बना के रोटी पोते यह विवे का प्लाटफॉर्म का गर रहे हो हूँ नीचे कपडा लगा दू पापा बना रहे है अज तो पता नहीं होर क्या होगा आज यही बनाएंगे बेलेंगे भी यही क्या हुआ अब पता चला कि हम क्या करते हैं जेरली मल्ब लोग औरतों को कहते न तुम करती ही क्या हुआ ही दो होगा पापाः आज म capaz करते हैं यह यह उद्धर न जेक्तस्ता बनेगे क्या हैं पैली गुलसजव टेखने ही करते हैं पारतों के बरग दूंके पाराढ़ेतों कि ने घरखने मरेंगे पले परें जले से बनेगी इंडिया यह उन्ड एफिर बनेगा इंडिया कि औरते कितना काम करती हैं आप मल्डों लगता है न कि औरते करती गया है अब क्या केना जहेंगे बाप कुछ करती है भाई यो लोगिंग फपनी पूरी क्यों हिल society पूरी क्यों हिल रहे हो यह तेहएज़की कम security अम्रिट सरी पराठे अच्छा मतलब ओके तुम भी शूर नहीं हो के तुम हमें क्या खिलाने वाले वाज रिड़े कितना टाइम तोड़ी लगता है आटा बांगने में अब तक तो मैं दो बार बांदू हाँ तो आप क्या कर रहे हो यह अरे बाबू थोड़ा सा पानी और डालो वो जो सूखी जगह है ना उसमें थोड़ा पानी डालो सूखी जगह पे आज की डेट आज का टाइम विविक नोट डाउन कर ले ना कि आपने जो है रोटी शुट्टी बनाई थी आज तक नी बनाई ना लाइफ में दिस विल बी फॉर्स ताइम पहली पहली बार बलिये हो गया है हाल बढ़िये क्या होगे इतना क्यों जोड लगाना पडर रहे है तुमें इतना कड़क बना दिया क्या दिखाओ ? एक मिनिट करदा करद करदिया ई-बरभार की थोड़ा पानी लगाओ साइड पेज और सुखा सुखा सा अटा रेगे से पानी लगाओ बाबू पानी लगा लो थोड़ा अब कुछ हेटर्स आके लिखेंगे पती से काम करवा रही है किसनी बेश्यरम आउरत है ये उनका बाब किया जाता है मैं मेरी वाइफ को हेल्प कर र करें के अब तुम्हें अठा बंना आ गई अब तो जा है? है ना? है सच में एक बर जाने जैसा है देखती हूं कैसे करते हैं पीछे से क्या बनाता है क्या हाते हैं ये बाब अब इसमें थोड़ा तेल लगाओ और फिर इसमें तॉड़ा तेल लगा दू जिसे हाराम से थोड़ा सा, थोड़ा, हाँ बस, that's it, अब इसमें ऐसे करो, देखो, ऐसे करो, हाँ, बहुत खुशी का मुझे एहसास हो रहा है, बहुत खुशी हो रही है, जब हस्बंड स्कावली करते हैं, पहली बार बादा लेकिल सही बादा है, दिखा दिखा है, हाँ यार, सच में सही आटा दिखाती होगा इसमें आपको, एकदम पर्फेक्ट लगा, इंफेक्ट तुमने तो पूरी का लगा दिया, बहुत कड़के तुम पराटी के से बेल होगे फिर, अरे गुज्रादी भाक्री बनाएदी शू अपड़े, गुज्रादी भाक्री बनाएदी शू अरे अरे आपरे पसीने नीगलनाई मेरे पती के तो, और पसीना भी भी मिसूजां ड़ुक्स होगा या लोर्या तैसी रहए ओ आज आच रहेँ करो हटा ह। मैं गर्दू ठीर जाई बड़ा मज़ा आता है तो ऐसे हुस्बंड से कभी काम कर दो क्योंकि यह लोग कभी काम नहीं करते हैं तो काम करते हैं तो क्योंकि हम कभी लाइफ में से काम करवाते नहीं है और आज तो आगे हमारा उड़ पहाड के नीचे यह पर चैपर उड़े बन गवारा तो नहीं है टारा हम आपको नहीं है नहीं बाद मैं प्लाटफॉर्म भी क्लीन करना आपको अबड़े हम जादा नहीं इस लोट अच्य बनाया है तोड़ी सी देर रखे न विवेक इसको एक बर वापस से थोड़ा इस पे हाथ लगा ले ने बच्चे भी कैसे चेक करके आ रहे हैं कि पता नहीं पापा ने क्या है ना दिया अच्छो ना ना बड़ा मॉमी को जान दो कहा जान दो मैं पराटी के लाँगी मतलब इने रोटी बना नहीं आटा बनना है अभी तो तो प्लानिंग होने लगए बीवी को माई के भेजने की कैसे होते हैं ना यह मर्द लोग सब ही ऐसे होते हैं देखिए प्लाटफॉम भी क्लीन हो रहा है अस तो इस अब कॉर्णर में कर दो बबू यह डबबबब आपको जगा रहेगी ना खाम करने को चलो मैं आपको सारा साथाप करके देती हूने रोटी का थोड़ा भी इसको करने के थोड़ा रेस्ट करने देखिए फिर आम लोग किचिन में आते हैं लोई बना के और इनको सारा सैट अप मैंने करके दिया है इसमें तेल है विवेक पराथा बनाने के लिए इसके उपर फोड़े अलना है बाबू जब पराथा बनाओगे तो अरे वावा यह देखिए अरे वावा वा विवेक तुम तो बड़े छुपे रुस्ताम निकले ना तुम कुछ ने निकला वाई तुम बनाओ तब भाई यह क्या बात हुए जालो नहीं तो चिपाग जाएगा विवेक सची बोलू बड़ा दुलिद्री को सुकून मिल रहा है तुमें रोटी बनाते देखके लाइफटाम एक्सपीरिंस फर्स टाइम आफटर शादी यानि तुमें आता है लेकिन तुम बहाने करते हो बचने के लिए है ना अरे अभी से कहां पलट रहे हो उसको थोड़ा पचने डो वैसे एक चीज़ बोलनी पड़ेगी गाईस कि जिस इस आप से फर्स टाइम बना अभी आप अभी और थोड़ा होने दो कोशिश कर रहा हो का अच्छा बना सको अबरी बीवी को खिला सको कि कि तिन खिला हो गे फिर कभी नी खिला होगे आँ बस अफ इस नोट फैर यह देखे विसे काफी कुछ अच्छी बनादी है इना ने कोई बोलेगा नही के फर्स ट एक अबराएंग अबरार यह ज़स अब मैं ऊसको तक बनाते खर भी तो अबराण चेश भी लाएंग कर बोला के जब देने के लिए झारे आप से पैले कितनी वार मेरी तबएद खराब हुई जब मैं रोटी आ बनाने की हालत मैं नहीं थी फिर वी में कीचेन में काम कर घह तो कभी आपने आके क्यों नहीं बोला के रुची आपकी तबित बहुत ज़दा खराब है हट जो आज मैं कर लेता हूँ इसका जवाब बीजेगा इसका कोई जवाब मेरे पस नहीं है भी फिरहाल को क्यों नहीं है पकड में आगे इसी लिए हां रंगे हां तो पकड लिया मैंने तुम्हे इट मीन्स तुमको आईडिया था कैसी बनाया जाता है तो फिर बीवी को जब हैल्प की ज़रुद सच में होती है तो तब करनी चाहिए ना क्या कहना चाहोगे सारे मर्दों को करनी चाहिए और क्या अच्छा मतलब ऐसे कह रहे हो जिसमें मजबूरी में कहना बढ़ रहा हो कहना क्या चाहते हो इंडिरेक्ली कुछ और कह रहे हो सिर्फ हासे जा रहे हो कुछ बोलोगे नहीं क्या बोला भी यह देखे विवेक का पराठा बना है नोने अच्छा बना है not bad गैस तोड़ी हलकी करो बाबू देज हो गई है तोड़ी सी हलकी करो पसीने पसीने होगे न कषया रे लिशलते ही तो कर लेती हूं यार IT पीली ठोला अब nut imagine क्ली पासिलेटा फैमिली खाना खिलाना होता है मैं क्या हार अणवर कर लग लेकिन कभी आप लोगे इस को समजा गरो हो स Sakta ये वीडियो देख academia हैं वोज चीज को समझें के औरतों को भी घर में लगती है, औरतों को भी सब कुछ होता है, इस तिल वो लोग करते हैं सिर्फ just because of, for the sake of her family और एक और चीज विवेक, खाना बनाते बनाते कुछ question answer भी हो जाएं कुछ लोगों को ना मर्दों को ऐसा लगता है, शायद आपको भी ऐसा लगता हो पहले मुझे नहीं पता अगर लगता हो तो हाँ बोलना एक्दम genuinely कुछ लोगों को लगता है कि खाना बनाना बड़ा ही छोटा साता है और उस पर कोई अफ़र्ट नहीं लगते और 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 अरते करती ही क्या है घर में सिर्फ खाना ही तो बनाती है इस टू हाड ना यहाँ पुस्ट नहीं बन गया ठीका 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 यहाँ थाली दो ओ यह देखे विवेक का फस्परोड़ा नॉट बाड ठीक बना है असे बुरा नहीं कह सकते अच्छा बना है एक मिनट यह देखे नक्षा नहीं है अटलीस्ट थोड़ा बहुत गोल तो अरे वाँ यह वाला थोड़ा सा नक्षा बन रहा है यह क्या आपने नाक निकाल दी चोंच अरे वाँ तो यह देखे मेरे पती का पहला बराठा मेरे लाइफ में मैंने पहली बार इनको यह बनाते देखा है यह गरवी लग गई twelve please तो तो यह की लगई नहीं हो रहा मुझे इस वफ देख यह लो प्युए तो यह भी हालत देखेशन है एसे पाष्णो में हम ओड़ती जो मंट है सोचते है कि ऑड़ते तो डिजर्व करती है ने लिडिली स्क्राइब एविए नहीं सही बात गलत नहीं गोर रहुआ है यह डिजर्व रिस्पैक्ट सल्यूट है और हाउसवाइज के लिए हम दोनों की रख से सल्यूट है सभी हाउसवाइज को चलो मैं बच्चों को देती हूं आपको दिखाती हो दूसरा अला भी बहुत अच्छा बना है काफी अच्छा बनाया है कोई नहीं बोलेगा पंदा फर्स टाइम बना रहा है हां मैं बच्चों के लिए सर्व करती हूं तो चलिए गाइस में वापस से इसी में आ गई हूं देखिए चेरा लाल लाल हो गया है गर्मी से और विवेक ने मुझे भी गरम गरम पराठा दिया और पहली बार मेरी जंदगी में हो रहा है कि वो बना रहे है और मैं खा रही हूं पहली बार मेरे जंदगी में हो रहा है तो प्लीज हेटर आके यह ना लिखे बिल्कुल भी कि आपका हस्बंड तो जो है बना रहा है और बेशरम की तरह बेशरम वारत खा रही है कि हमें गरम गरम खाना के लाई हो तो चलिए गाइस मैं खाना खा लेती हूं उसके बाद आ प्लीज थो